Hello and welcome to Bollywoodwallah. I am Sonup. दोस्तों, Air नाम का एक नया इंग्लिश फिल्म देखा मैंने अमेजॉन प्राइम पर। अच्छा फिल्म है, it's a good film. Basically दोस्तों, ये फिल्म ना नाइकी कंपनी ने कैसे माइकल जॉर्डन, जो बास्केटबॉल के लेजेंड प्लेयर है, लेजेंड है, उनको कैसे नाइकी कंपनी ने साइन किया और कैसे उनका वो नया brand of shoe Air Jordan launch किया, उसके पीछे क्या कहानी है, कैसे ये सब हुआ, वो फिल्म दिखाता है। मतलब ट्रू स्टोरी है। अब दोस्तों इसमें ना, इस फिल्म में एक मोमेंट है जहां पर Matt Damon, जो लीड एक्टर है, मेन लीड है इस फिल्म का, वो माइकल जॉर्डन और उनके फैमिली के सामने एक स्पीच देता है। माइकल जॉर्डन को समझा रहा है, उनको परसुएट कर रहा है कि क्यों नाइकी के साथ साइन करना है। तो कॉन्फ्रेंस रूम के अंदर एक प्रेजेंटेशन हो रहा है, तो प्रेजेंटेशन में शायद माइकल जॉर्डन का ध्यान इधर किधर बढ़ जाता है, उतना इंटरेस्टिंग नहीं लगने लगता है प्रेजेंटेशन। वो टाइम पे प्रेजेंटेशन को बंद करके Matt Damon एक स्पीच देता है यार। That speech is brilliant, that speech is superb, that speech is outstanding. वो स्पीच आप जब देखोगे, सुनोगे, you know, आप भी ताली बजाओगे यार। That is the best moment in the entire film. That speech, how it happens, very well written speech, very well delivered by Matt Damon. और कैसे वो स्पीच इंपैक्ट किया माइकल जॉर्डन और उनके फैमिली को in making the decision whether to sign up with Nike और not. Very very good scene, best scene in the entire film दोस्तों। बाकी फिल्म जो है थोड़ा आपको स्लो लगेगा, डायलॉग्स, डायलॉग ओरिएंटेड फिल्म है, हैवी डायलॉग्स है। आपको वो डायलॉग्स अगर आप फॉलो करोगे ना, आपको अच्छा लगेगा। इनफैक्ट सबटाइटल्स चालू रखना, क्योंकि बहुत स्पीड में बात करता है, बीच बीच में आपको डायलॉग समझ में ना, समझ में ना आए तो वो समझने के लिए सबटाइटल्स, अगर आप सबटाइटल्स का सहारा लोगे and if you really follow the dialogues well, you will start enjoying the conversations to a good extent, no doubt about it. कुछ कुछ डायलॉग्स काफी अच्छा लगेगा आपको इस फिल्म में, बट बाकी अदरवाइज फिल्म थोड़ा स्लो चलता है यार। एंड टू बी ऑनेस्ट देखो, अगर आप बास्केटबॉल से वाकिफ है, अगर आप बास्केटबॉल देखते हो and if you are aware of the legacy of Michael Jordan, तो ये फिल्म आपको और भी अच्छा लगेगा। लेकिन अगर आप बास्केटबॉल वगैरह देखते नहीं हो, ऐसे बहुत सारे लोग हैं, खा-, खासकर इंडिया में कितने लोग बास्केटबॉल देखते होंगे, तो मे बी आपको ये फिल्म ठीक ठाक ही लगेगा। एक्टिंग बहुत अच्छा है, Matt Damon ने बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस दिया। Ben Affleck का डायरेक्शन काफी अच्छा है, काफी रियलिस्टिक रखा है, और Ben Affleck इस फिल्म में भी है, उनका एक्टिंग भी काफी अच्छा लगा। वायोला डेविस है एज माइकल जॉर्डन्स मदर, उनका एक्टिंग भी काफी अच्छा लगा। एक्टिंग सभी लोगों ने बेहतरीन किया है। प्लस दोस्तों इसमें माइकल जॉर्डन को जो दिखाया, जिस तरह से दिखाया, वो फनी लगा मुझे। उनका चेहरा कभी नहीं दिखा था, सिर्फ उनका वो हाइट जो, मतलब is almost six feet six inches tall, तो उनके हाइट का किसी आदमी को लेके आया, सिर्फ उनका बैक पोर्शन दिखाता है, उनका चेहरा कभी नहीं दिखाता, चेहरा को कभी फोकस में नहीं रखा है यार। तो मुझे फिर हेरा फेरी वाला वो लंबू आदमी याद आ, याद आ गया यार, जिनका चेहरा ऐसा खटा हुआ रहता है यार हमेशा <laughs> फ्रेम से।
तो वैसा था। But anyways good film to watch. देखो, अगर आपको बास्केटबॉल लाइक I said ज्यादा पसंद है तो शायद ज्यादा पसंद आए फिल्म, अदरवाइज ठीक ठाक लगे। I am still going with 3 stars because it's a well made film and, uh, music जो आप सुनोगे वो भी बीच बीच में काफी अच्छा लगेगा। लेट मी नो अगर आपने Air देखा है तो आपको कैसे लगा ये film, and of course like share and subscribe भी करना चैनल को, वीडियो को, एंड, uh, सुपर thanks का ऑप्शन भी है, वो भी आप दे सकते हो। चलिए फॉर द मोमेंट टाटा।